नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विनोद और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप MS word 2019 के insert tab के text block ऑप्शन के अंतर्गत insert date and time option का उपयोग कैसे करते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगे तो हमारी वीडियोस को लाइक करें और अपने सभी दोस्तों में इसे शेयर करें। किसी भी टॉपिक से रिलेटेड अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो उसे कमेंट करें और यदि हमारी नई वीडियोस की जानकारी आप तक पहुंचती रहे तो इसके लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके बगल में जो आपको बेल आइकन दिखाई दे रहा है उसे प्रेस करें ताकि नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक समय पर पहुंचती रहे। excel infotech के द्वारा बनाई गई अन्य सभी वीडियोस जैसे कि MS Office, CorelDRAW, Photoshop, Tally Prime इत्यादि की प्लेलिस्ट के लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Microsoft word में अक्सर हमें date and time को इंसर्ट करने की आवश्यकता होती है, तो उन्हें document में कैसे इंसर्ट कर सकते हैं और उन्हें automaticlly कैसे अपडेट कर सकते हैं और document के हर page पर उन्हें automaticlly कैसे इंसर्ट कर सकते हैं, आइए देखते हैं। तो इसके लिए हमें जाना होगा insert tab के अंदर और इंसर्ट में आपको यहाँ पर text block का एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा। यहाँ पर आपको date and time option पर क्लिक करना है। जैसे ही date and time option पर आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई देंगे, जिसमें से आप कोई भी फॉर्मेट यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं date और time को इंसर्ट करने के लिए। जैसे ऊपर की तरफ अगर हम बात करें तो वहाँ ऊपर की तरफ जो भी फॉर्मेट आपको दिखाई देगा वो सिर्फ date का फॉर्मेट होगा और नीचे की तरफ अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपके टाइमिंग का फॉर्मेट है। और अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपका date और time दोनों ही एक साथ आप इंसर्ट कर सकते हैं। तो फिलहाल हम इस वाले फॉर्मेट को यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं। इसे सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर जैसे हम ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हमारा date और time दोनों ही यहाँ पर इंसर्ट हो चुका है। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आपका date और time हिंदी में आपके सामने रिप्रेजेंट हो तो उसके लिए भी आपको इसी ऑप्शन पर वापस से क्लिक करना है। इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई देगा एक लैंग्वेज का ऑप्शन। इस लैंग्वेज ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर हिंदी का एक ऑप्शन दिखाई देगा। हिंदी वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। हिंदी वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर काफ़ी सारे फॉर्मेट्स आ जाएंगे, जिस फॉर्मेट का आप यूज़ कर सकते हैं इंसर्ट करने के लिए। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर इस वाले फॉर्मेट को सेलेक्ट किया और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर जैसे ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हमारा वो date यहाँ पर इंसर्ट हो गया हिंदी के अंदर। इसके बाद हम बात करते हैं कि आप अपने date और time को किस तरीके से अपडेट कर सकते हैं, यानी जब भी आप अपनी फाइल को ओपन करेंगे तो आपका date और time यहाँ पर आपको अपडेटेड मिलेगा। तो उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए आपको सीधे इसी ऑप्शन पर फिर से जाना है। इसी ऑप्शन पर जाने के बाद यहाँ पर आपको कोई भी date का एक फॉर्मेट सेलेक्ट कर लेना है और फॉर्मेट सेलेक्ट करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा अपडेट automatically का, इस पर आपको टिक कर देना है। इस पर टिक करने के बाद जैसे आप इसे ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपका date और time यहाँ पर इंसर्ट हो जाएगा और इसके बाद हम इस फाइल को यहाँ पर सेव कर देते हैं। Ctrl S दबाने के बाद यहाँ पर हम फाइल को सेव करते हैं। यहाँ पर आप फाइल का कोई भी नाम दे सकते हैं, जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पर दे दिया date and time.
और उसके बाद यहाँ पर मैं इसे document में सेव कर देता हूँ। सेव करने के मैं कुछ मिनट बाद इसको फिर से ओपन करूँगा और फिर मैं आपको दिखाऊंगा कि ये date और time कैसे अपडेट हो जाता है। तो दोस्तों हमें 3-4 मिनट हो चुके हैं फाइल को सेव किए हुए। अब हम फिर से उस फाइल को ओपन करके देखते हैं। तो आपको विंडो प्लस are press करना है, यहाँ पर विनवर्ड टाइप करना है और एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर हमारी रिसेंट फाइल यहाँ पर रिप्रेजेंट हो रही है। इस फाइल पर हम क्लिक करेंगे। फाइल को ओपन करने के बाद आप देखेंगे हमारा जो date और time था वो यहाँ पर अपडेट हो चुका है। Date बेसिकली वही है क्योंकि हमने कोई अगले date पर इसको ओपन नहीं किया हुआ है, हमने सेम date पर इसको ओपन किया है। time की अगर हम बात करें तो उस समय हमारा जो time था वो 12:11:13 था और अब आप देखेंगे 12:16:18 हो चुका है। तो इस तरीके से आप अपनी फाइल के date और time को automaticlly update भी कर सकते हैं। और उसके बाद हम बात करते हैं अगर आपने काफ़ी सारे पेजेस लिए हुए हैं और सभी पेजेस पर आप इस date and time को इंसर्ट करना चाहते हैं और आप ये भी चाहते हैं कि वो ऑटोमेटिक अपडेट होता रहे, तो वो चीज़ आप कैसे कर सकते हैं। तो उसके लिए हम पहले इस डेटा को यहाँ से क्लियर कर लेते हैं। इसको टोटल सेलेक्ट करके हम यहाँ से डिलीट बटन दबा देंगे और उसके हेडर वाले पार्ट पर आकर दो बार हम क्लिक करेंगे। जैसे हम हेडर पार्ट पर दो बार क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हमारे सामने यहाँ पर हेडर एंड फुटर का एक अलग से टैब ओपन हो जाएगा और इस टैब के अंदर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा date and time का। इस ऑप्शन पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे वही सेम ऑप्शन आपको यहाँ पर दिखाई देगा और यहाँ से आप सेम उसी फॉर्मेट को सिलेक्ट कर सकते हैं जो भी फॉर्मेट आप यहाँ पर चाहते हैं। तो मान लीजिए हमने उसी फॉर्मेट को फिर से सिलेक्ट किया और यहाँ पर आप देखेंगे आपका अपडेट automaticlly का जो ऑप्शन है वो यहाँ पर चेक मार्क है। आप इसे अगर ओके रखेंगे तो यहाँ पर ये date and time automatic update होगा और अगर आप इसे हटा देंगे तो ऑटोमेटिक अपडेट नहीं होगा। तो फिलहाल हम यहाँ से इसको सिलेक्ट करके यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक कर देते हैं। तो आप देखेंगे अभी हमारा date और time यहाँ पर फर्स्ट पेज पर रिप्रेजेंट कर रहा है। मैं यहाँ पर कुछ और पेजेस इंसर्ट कर लेता हूँ। तो इसके बीच में मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और अपने कीबोर्ड से प्रेस करता हूँ Ctrl+Enter। जैसे ही मैं Ctrl+Enter press करूँगा तो आप देखेंगे पेज ब्रेक हो चुका है। यहाँ पर आप देखेंगे सेकंड पेज पर भी हमारा जो date है वो यहाँ पर दिखाई आपको दे रहा है। इसी तरीके से आप जितने भी पेजेस यहाँ पर लेंगे उन सभी पेजेस पर आपका date और time automaticlly यहाँ पर रिप्रेजेंट होता चला जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने date और time फंक्शन का यूज़ कर सकते हैं MS word के अंदर। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।